हेलो फैमिली, मैं हूँ रजनी। रजनी किचन तड़का में आपका स्वागत है।
हेलो फैमिली, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे किचन में। देखिए फ्रेंड्स, हमने आज बनाए हैं व्रत के dahi bade. बिल्कुल भी नहीं लग रहे ना कि व्रत के dahi bade हैं, उतने ही यम्मी, उतने डिलीशियस। वाओ, चलिए फटाफट से इसको बना लेते हैं। तो देखिए, इसको बनाने के लिए मैंने aloo लिया है। ये बॉइल्ड aloo है, ये थोड़े बड़े-बड़े से थे इसलिए मैंने इसको कट करके माइक्रोवेव में बॉईल किया है। आप चाहें तो कुकर में भी कर सकते हैं। और ये मैंने दो टीस्पून singhade Ka Aata लिया है। ये हमने dahi लिया है। नवरात्रि के व्रत में ना ठंडा ठंडा dahi vada खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा आप। और ये मैंने भुना हुआ जीरा लिया है, इसको स्किप बिल्कुल मत करिएगा। ये hari mirchi है, अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो डाल लीजिएगा, नहीं पसंद है तो मत डालिएगा। ये मैंने ब्लैक पेपर लिया है, kali mirch ka powder, और ये मैंने थोड़ा सा लिया है रेड चिली पाउडर, है ना। और मैंने थोड़ा सा लिया है फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। ये हमारे dahi bade के स्वाद को बढ़ा देगा, तो इसको स्किप बिल्कुल मत करिएगा। और मैंने थोड़ा सा लिया है ये चटपटी चटनी और ये tomato sauce. इस चटनी और tomato sauce की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। अब एक बड़े बर्तन में हम aloo को इस तरीके से फोड़ देंगे फॉक की हेल्प से। इससे बहुत ही ईजिली aloo जो है वो मैश हो जाता है फॉक से। तो आप भी कर सकते हैं, आप ट्राई करिएगा। देखिए सारी aloo हमारी जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है एक दूसरे के साथ। अब हम इसमें डालेंगे आटा। तो टू टीस्पून है, है ना, तो हम इसमें टू टीस्पून के करीब आटा डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे kali mirch ka powder. बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा। और अब इसमें डालेंगे भुना जीरा।
ये होम मेड है फ्रेंड्स, इसको घर में बनाइए, बहुत ही टेस्टी रहता है है ना। आप पाउडर लेंगे तो उसका उतना अच्छा स्वाद नहीं आता है। और ये जो मैंने हरी मिर्ची कट की थी इसको भी डाल दिया है। और लास्ट में ये जो धनिया लिया था मैंने कट करके, इसको भी पूरा डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। व्रत में आपको पता ही है कुछ ना कुछ चटपटा खाने का मन करता है, मीठी चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। और इसमें सबसे लास्ट में हम व्रत का नमक डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला देंगे, है ना। तो ऐसी बहुत सारी डिश आपको मेरे वीडियो में मिलेंगी, मेरे चैनल पे आके आप देख सकते हैं। और जैसे व्रत की टिक्की हुई, चटपटी चटनी हुई, साबूदाने की नमकीन, कई तरीके के लड्डू जो हमें काफ़ी एनर्जी से भरा हुआ रखते हैं। तो देखिए वो अच्छी तरीके से मिल गया है। अब हम एक कढ़ाई में घी डाल दिए हैं। घी या तेल जो आपको खाना पसंद हो आप वो ले सकते हैं। और ये मैंने हाथ को हल्का सा ग्रीस कर लिया है घी से। और अब हम बनाएंगे बड़े। तो देखिए इसमें से आलू निकालिए और इस तरीके से गोल या टिक्की का साइज जो आपको पसंद हो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। मैंने इसको टिक्की के आकार का बनाया है। अब इसका नाम किया है बड़ा, है ना। तो अगर हम बड़े बना रहे हैं तो हमारे पूर्वजों ने कहा है कि बड़े में इस तरीके से अंगुली ज़रूर लगाते हैं, तो ज़रूर लगाना चाहिए फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने इस तरीके से टिक्कियाँ इसकी या बड़े बना लिए हैं। थोड़ा सा इस तरीके से दबाते हुए करिए। अगर हाँ आपकी आलू जो है वो गीली हो ना, तो आप जिस तरीके से उड़द के बड़े ना कोई ग्लास पे कपड़ा लगा के बनाते हैं उस तरीके से भी बना सकते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से सारी टिक्कियाँ बना ली है। मैं फिर से बत-, आपको याद दिलाती हूँ, इस तरीके से अंगुली रखना ना भूलिएगा। देखिए हमारा तेल जो है वो गर्म हो चुका है। अब हम इसमें तलने के लिए इन टिक्कियों को डाल देंगे। देखिए ये दिखने लगी है, एक तरफ से सिक गई है। अब हम इसको पलट देंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी बनती है, है ना। dahi bade तो वैसे भी सबको बहुत ही पसंद आते हैं और व्रत में तो पूछो ना, ठंडा ठंडा खाने में कितना मज़ा आता है, है ना। तो ट्राई ज़रूर करिएगा। देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से फूल गया है ना, आप देख पा रहे होंगे कितना मोटा मोटा सा हो गया है। तो इसी तरीके से हम सारे बड़े फ्राई कर लेंगे। देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से गोल्डन हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बड़े बनके तैयार हुए हैं। आप चाहें तो चटनी के साथ इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से हमने इसको कढ़ाई से बाहर कर लिया है। हमारे सारे बड़े बनके रेडी हो गए हैं। चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसको भिगा देंगे। तो इस तरीके का एक बोल ले लीजिए और इसमें सबसे पहले हम दही डाल देंगे।
इससे क्या होगा ना, हमारा बड़ा जो है ना वो नीचे से ऊपर से हर तरीके से दही पाएगा और फूल जाएगा। अगर हम डायरेक्टली डाल देंगे ना तो हमारे बड़े जो हैं वो नीचे पड़े रह जाएंगे और दही ऊपर रह जाएगी। तो इस तरीके से आप जब भी dahi bade भिगाएं, चाहे वो उड़द के हों या ये व्रत वाले हों, तो इसी तरीके से, या समा के चावल के हों, तो इसी तरीके से भिगाइएगा। देखिए इससे क्या होगा ना, ये सारे बड़े जो है ना इसमें दही जो है अच्छी तरीके से ऑब्जॉर्ब कर पाएगा ये। तो देखिए मैं इस तरीके से डाल रही हूँ। अब इसके ऊपर से फिर से हम बड़े रख देंगे। इस बार फिर से ध्यान रखेंगे जहाँ पे बड़े हैं डायरेक्ट वहीं पे नहीं रखना है हमको, अलग साइड में रखें, नहीं तो ऊपर नीचे हो जाएगा। अब लास्ट में हमारे पास जितनी भी दही है ना सब हम ऊपर से डाल देंगे और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे, है ना फ्रेंड्स। 10 मिनट इसी दही में ये बड़ा हमारा जो है वो इसी तरीके से रखा रहेगा। ये काफ़ी अच्छी तरीके से फूल जाएगा। उसके बाद हम इसमें मसाला मिलाएंगे। देखिए 10 मिनट हो गया है। चलिए अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है एक ट्रे। वाह, मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है फ्रेंड्स। आप कब बना रहे हैं dahi bade ज़रूर बताइएगा। और ये व्रत में ही नहीं, आप किसी भी टाइम बना के खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है, है ना। तो देखिए इस तरीके से हमने बड़े लगा दिए हैं। अब हम इसके ऊपर से डाल देंगे दही। प्लेटिंग बिल्कुल आप पे डिपेंड करती है, आपको जैसा करना है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। देखिए अब हम इसके ऊपर डाल देंगे मसाला। ये मेरा भुना जी हुआ जीरा है, हम इसको खास व्रत के लिए बनाए हैं तो हमें बिल्कुल ध्यान देना पड़ रहा है। अगर हम इसको व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो कोई भी मसाला जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। और अब हम इस पर लाल मिर्ची डाल देंगे हल्की सी। हाँ, एक बात और, अगर आपको dahi bade थोड़े से खट्टे मीठे खाने हैं तो आप दही में थोड़ी सी चीनी ऐड कर लीजिएगा। मैंने नहीं ऐड किया है क्योंकि मुझे सिर्फ खट्टा चाहिए था। अब हम इस पर ऐड कर देंगे चटपटी सी चटनी। वाह, आ रहा है ना मुंह में पानी चटनी को देखकर। अरे यार, देर किस बात की, जाइए मेरे चैनल पे, वहाँ आपको इसकी लिंक मिलेगी। फटाफट से आप घर में बनाइए। और इसके बाद मैं इसके ऊपर डाल दूंगी tomato sauce, होममेड है, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। देखिए जितना जो चीज़ें आपको खाना है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो मेरी प्लेटिंग हो गई है। अब सबसे लास्ट में मैं इसके ऊपर से डाल दे रहे हैं हल्का सा धनिया का पत्ता।
है ना? ये मेरे dahi bade के स्वाद और सूरत दोनों को बढ़ा देगा। तो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और इस वीडियो को अपने अपनों के साथ शेयर।
Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much. Bye bye.